क्या आपको पता है कि हम मुसल्मान, मुसल्मान हो ही नहीं सकते अगर हम लोग जीजस क्राइस्ट पीस बेपॉनिम पे फेथ ना रखे, इमान ना रखे और कुरार में अल्ला सुभानों टाला कहते है चैप्टर 3 वर्स 84 में कि जितने भी प्रॉफिट्स आये हम में सब पर यकिन रखना है यह हमारा एक फेथ का इमान का हिस्सा है कि हमें सब पर यकिन रखना है किसी में distinguish नहीं करना है छोटा बड़ा तो मुस्लिम होए जो इनसान अपने wills and desires को अल्ला सुभानों ताला में submit करते हैं और उनके कहना मानते हैं अगर आप खुद Bible पढ़ोगे New Testament में John chapter 5 verse 13 में Jesus Christ खुद कहते हैं कि मैं अपने आप से कुछ नहीं कर सकता मतलब है कि submission करना अपने wills को अल्ला पर submit करना कोई भी इनसान अगर submit करता है यानि बस वो यह कहता है कि मैं अपने आप से कुछ नहीं कहा है जो मुझे command मिला है मुझे उस पर अमल करना है उसे मुसल्मान कहा जाता है और यह बात कुरान में भी कहा गया है कि Jesus Christ पीसे भी पॉने मुझे को मुसल्मान थे अगर आप कुरान पढ़ोगे चैप्टर 5 वर्स 72-73 चैप्टर 19 वर्स 30 वर्स 36